हम सभी ने कोयले को जलते हुए देखा है। कोयले में होता है Carbon. यही Carbon एटमॉस्फेयर के oxygen के साथ रिएक्ट करता है और Carbon डाइऑक्साइड बनाता है। इस प्रोसेस में बहुत सारा हीट ये इवॉल्व करता है। Carbon से बने हुए बाकी compounds में से बहुत सारे compounds जो है ये oxygen के साथ रिएक्ट करता है और हीट जनरेट करता है। जैसे कि यहां पर हम मीथेन को जलते हुए देख रहे हैं। यहां बर्फ के नीचे मीथेन का भंडार है। यहां बर्फ में छेद किया गया तो उससे मीथेन गैस निकल रहा है। उसी को जलाकर इस केतली को गर्म किया जा रहा है। हमारे घर में जो रसोई गैस होता है उसमें रहता है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस एलपीजी, जिसमें मेनली प्रोपेन और ब्यूटेन होता है। प्रोपेन और ब्यूटेन दो hydrocarbons है। सो ये भी इसी तरह से जलता है oxygen के साथ रिएक्ट करके। पेट्रोल और डीजल भी hydrocarbons ही है। ये भी बड़े एक्सप्लोसिवली जल सकता है, मतलब oxygen के साथ रिएक्ट करके ये बहुत सारा हीट जनरेट कर सकता है। तो आज के इस वीडियो में हम यही देखेंगे कि Carbon से बने हुए जो compounds हैं उनका Chemical Properties किस तरह का होता है। बेसिकली हम चार तरह के रिएक्शंस के बारे में बात करेंगे। एक तो हो गया Combustion, जहां पर कि वो जलने के बारे में हम बात करेंगे, oxygen के प्रेजेंस में जो जलता है उसी को Combustion कहा जाता है। दूसरा हम Oxidation Reaction के बारे में बात करेंगे, फिर हम Addition Reaction और Substitution Reaction के बारे में बात करेंगे। तो शुरुआत करते हैं Combustion Reaction से। यहां पर क्या होता है कि oxygen के प्रेजेंस में वो compound जलता है, तो सिर्फ Carbon oxygen के साथ रिएक्ट करके Carbon डाइऑक्साइड बनाता है, इस तरह से कोयला जो जल रहा है, और साथ ही साथ बहुत सारा हीट वो जनरेट करता है। Carbon से बने हुए जो compounds है जैसे कि मीथेन सी एच फोर, ये भी oxygen के साथ रिएक्ट करता है। Carbon का यहां Oxidation होता है, देखिए यहां पर oxygen आके जुड़ता है, hydrogen यहां से बाहर निकलता है और Carbon डाइऑक्साइड और पानी बनता है इस रिएक्शन में, और बहुत सारा हीट जनरेटेड होता है। उसी तरह से Carbon से बने हुए बाकी compounds, यहां पर हम, अ, इथेनॉल का एग्जाम्पल ले रहे हैं। ये जो इथेनॉल है इसे इथाइल अल्कोहल भी कहा जाता है। ये oxygen के प्रेजेंस में इसी तरह से जलता है और बहुत सारा हीट जनरेट करता है, Carbon डाइऑक्साइड और पानी बनाते हुए हीट जनरेट करता है। यहां पर आप इथेनॉल का वेपर को जलते हुए देख रहे हैं इस जार के अंदर। तो ये तो था Combustion Reaction. यहां पर देखिए Oxidation हो रहा है, इस केस में भी देखें तो Carbon के साथ oxygen जुड़ रहा है, यहां पर भी Carbon का Oxidation हो रहा है। तो यहां पर Oxidation हो रहा है, लेकिन इसमें खास बात यह है कि इस प्रोसेस में हीट जनरेटेड हो रहा है। कभी-कभी Oxidation तो होगा लेकिन वहां पर हीट जनरेटेड नहीं होगा, बल्कि हमें हीट प्रोवाइड करना होगा। इस तरह के रिएक्शंस को हम Oxidation के कैटेगरी में रखेंगे।
तो यहाँ पर देखें इथाइल अल्कोहल है। इथाइल अल्कोहल को अगर एल्कलाइन पोटेशियम परमैंगनेट के प्रेजेंस में रखा जाए या उसके साथ रखा जाए और उसे गर्म किया जाए, या फिर एसिडिफाइड पोटेशियम डाइक्रोमेट के साथ मिलाकर अगर गर्म किया जाए, तो इस प्रोसेस में बनता है इथेनॉइक एसिड। तो ये जो है ये oxygen प्रोवाइड करता है और वही oxygen क्या करता है, यहाँ से हाइड्रोजन को और इस हाइड्रोजन को ये हटाता है, रिप्लेस करता है और oxygen डबल बॉन्ड के साथ इस Carbon के साथ आकर जुड़ जाता है। तो इस प्रोसेस में देखिए हीट इवॉल्व नहीं हो रहा है, बल्कि हमें हीट प्रोवाइड करना पड़ रहा है। तो पिछले एग्जाम्पल में, Combustion के एग्जाम्पल में हमने क्या देखा था कि वहाँ पर हीट जनरेटेड होता है, मतलब वो एक्सोथर्मिक Reaction था। यहाँ पर यह Reaction एंडोथर्मिक Reaction है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, Addition Reaction. इस तरह के Reaction में क्या होता है कि कोई unsaturated hydrocarbon, unsaturated hydrocarbon मतलब ऐसा hydrocarbon जहाँ पर कि Carbon Carbon के बीच कम से कम एक डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड रहे, तो उस तरह के hydrocarbon को unsaturated hydrocarbon कहा जाता है। इसे जब nickel या palladium जैसे कैटलिस्ट के प्रेजेंस में hydrogen के साथ रिएक्ट करवाया जाता है तो वो hydrogen क्या करता है, इस बॉन्ड को तोड़ देता है, डबल बॉन्ड को तोड़कर उसे सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट कर देता है और वहाँ पर hydrogen एटम्स, दो hydrogen एटम्स आके जुड़ जाता है। तो इस तरह के Reaction को Addition Reaction कहा जाता है, जहाँ पर कि unsaturated hydrocarbon saturated hydrocarbon में कन्वर्ट होता है। अगला Reaction है Substitution Reaction. Chlorine hydrocarbons के साथ बहुत ही तेजी से रिएक्ट करता है। जैसे यहाँ पर एग्जांपल देखें, मीथेन के साथ chlorine का Reaction हो रहा है। यहाँ देखिए ये मीथेन है, यहाँ chlorine के साथ ये रिएक्ट कर रहा है। यहाँ पर होता क्या है, chlorine जो है एक hydrogen को यहाँ से सब्स्टिट्यूट कर देता है, एक chlorine एटम, और यही hydrogen आके दूसरे chlorine एटम के साथ जुड़ जाता है। तो यहाँ पर देखिए CH3Cl बना और HCl बना। तो इस तरह का जो Reaction है, इस तरह के Reaction को Substitution Reaction कहा जाता है। तो ये था कुछ बेसिक बेसिक Chemical Properties, कुछ बेसिक रिएक्शंस Carbon से बने हुए compounds का। अब पिछले वीडियो में हमने ये बात किया था कि Carbon से बने हुए compounds को नाम कैसे दिया जाता है। उस वीडियो का लिंक आपको यहाँ स्क्रीन पे मिल जाएगा। अब अगले वीडियो में हम ये देखेंगे कि Carbon से बने हुए कुछ compounds, कुछ इंपॉर्टेंट compounds जैसे कि इथेनॉल और इथेनॉइक एसिड, इनका प्रॉपर्टीज, Chemical Properties किस तरह का होता है। अब जाते जाते मैं आपको बता दूँ कि इस चैप्टर के सारे वीडियोस का जो playlist है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें। Good bye.